मेरी जिंदड़ी होई उदास वे, मेरा सावल आस न पास वे, मेरे लोलों चीख पुकार दी।
अली अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम।
ठीक हैं,
अल्लाह का शुक्र, आप बताएं कैसे?
ज़बरदस्त। अच्छा ये बताओ, कब से सिंगिंग कर रहे हो वैसे?
मैं छोटा सा था, स्कूल में जाता था दस साल की उम्र में। मैंने मुझे शर्म शर्म आती थी, स्कूल में मैं पढ़ता पढ़ता नहीं था, मेरा भैया साथ देता था।
हम्म अच्छा।
तो उसके बाद मुझे मैंने एक दिन वो बच्चा नहीं आया नात पढ़ने वाला, मैंने आंखें बंद करके नात पढ़ी और टीचर मेरी वीडियो बनाने लगी, कहती आपकी आवाज़ प्यारी है।
हम्म
फिर मुझे पता चल गया।
ठीक है। उस वक्त आपकी उम्र कितनी थी और अब कितनी उम्र है?
दस साल, पंद्रह साल।
अब आप स्कूल पढ़ रहे हैं?
नहीं, पांच क्लासें पढ़ी हैं और नाजरा किया हुआ है।
अच्छा, तो आपने अब क्या करते हो, कोई काम वगैरह करते हैं?
नहीं, फारिग हूँ।
फारिग है। तो आपको कभी किसी ने सुना है, किसी बड़े सिंगर ने या किसी टीवी चैनल पे, किसी यूट्यूब चैनल पे किसी ने आपको बुलाया, कैमरे के आगे बिठाया आपको?
नहीं, किसी ने नहीं बुलाया।
नहीं।
वो प्ला यहीं प्लाजे में ना एक नीचे स्टूडियो, उन्होंने सुना है, रिकॉर्डिंग की, अपने दोस्त को दी है।
अच्छा, तो आपको कोई राब्ता नहीं किया किसी ने आपके साथ?
नहीं,
तो आप क्या चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप आगे पढ़ना है या सिंगिंग करनी है आपने?
सिंगिंग करनी है। और एक वो कल मुझे आदमी मिला था, कह रहा था मेरे पास अकेडमी में पढ़ लेना स्कूल, सारा कुछ पढ़ा दूंगा, बुकें भी मैं ले दूंगा।
हम्म अच्छा, तो आपने क्या कहा उनको?
मैंने कहा ठीक है आ जाऊंगा।
तो वो आप उन्होंने आपसे दोबारा राब्ता किया, आपके पास आए फिर?
नहीं, उस उन्होंने मुझे नंबर दे दिया था अपना।
अच्छा, तो आपने उनसे राब्ता किया?
नहीं, वो पीको रोड पे मैं, उन्होंने मुझे कहा था आना जब आ, आपकी मर्ज़ी हो आ जाना।
तो आप उनके पास ज़रूर जाना, पढ़ना भी साथ और सिंगिंग के लिए कोशिश करते रहना। और अगर आपकी आवाज़ किसी ने सुन ली, किसी बड़े सिंगर ने या कोई म्यूज़िक बनाने वाले जो लोग होते हैं जिनका ताल्लुक म्यूज़िक से होता है, तो इंशाल्लाह आपको मौका भी मिल जाएगा। अच्छा ये बताओ, आपका मतलब आपको किसी स्कूल वगैरह में भी अभी नहीं बुलाया गया, किसी महफिल में नात वगैरह पढ़ते हो?
नहीं, दो तीन दफ़ा पढ़ी हुई है।
नाते
जी।
सही हो गया। आपके फेवरेट सिंगर कौन है?
राहत फ़तेह अली ख़ां, नुसरत फ़तेह अली ख़ां।
मेरी जिंदड़ी होई उदास वे, मेरा सावल आस न पास वे, मेरी जिंदड़ी होई उदास वे, मेरा सावल आस न पास वे, मेरे लोलों चीख पुकार दी, कदी आ मिल सावल यार वे, ओ कदी आ मिल सावल यार वे।
इन्हीं के गाने गाते हो या किसी और सिंगर के गाने भी गाते हो?
और भी गाता हूँ।
लेकिन ये आपके फेवरेट है दोनों।
हाँ जी।
आप लोग इनके गाने एंजॉय करें साथ साथ में, और अगर कोई म्यूज़िक इंडस्ट्री से किसी का ताल्लुक़ है तो इनकी आवाज़ अच्छी है मेरे लिहाज से, क्योंकि मैं कोई म्यूज़िक को इतने अच्छे तरीके से नहीं जानता, बाकी आप लोग बेहतर तरीके से जानते हैं जिनका ताल्लुक़ म्यूज़िक इंडस्ट्री से है, या अगर जो लोग वीडियो देख रहे हैं उनका ताल्लुक़ नहीं, उनका किसी दोस्त का ताल्लुक़ हो म्यूज़िक इंडस्ट्री से, तो अली हसन आपका नाम है, ऐसे ही है? अली हसन का मोबाइल नंबर भी यहाँ पर चल रहा है, इनसे आप लोग राब्ता कर सकते हैं। अगर इनको कोई मौका देना चाहता है तो इनका फ़ायदा हो जाएगा, माली तौर पर भी काफ़ी कमज़ोर घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। अली, वैसे आपका ताल्लुक़, आप रहते कहाँ पे यहाँ लाहौर में?
मैं ये बागड़िया चौक ग्रीन टाउन के पास रहता हूँ, दाता पिंड में, फाटक के पास।
सही है, ये ग्रीन टाउन लाहौर के ही रहायशी है, एक देहात में रहते हैं, बिल्कुल छोटे इलाके से ताल्लुक़ है। इनके चचा यहाँ पर मजदूरी करते हैं, लेकिन अली का नंबर स्क्रीन पर चल रहा है। अगर कोई इनको मौका देना चाहता है, किसी को इनकी आवाज़ पसंद आई है तो ज़रूर इनके साथ राब्ता करें। अब आप लोग इंजॉय करें इनका गाना और हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिए। Pakistan पाइंदाबाद।
भूल जाने का हुनर मुझको सिखाते जाओ, जा रहे हैं तो सभी नक्श मिटाते जाओ। चलो रस्मन ही सही, मुड़ के मुझे देख तो लो, तोड़ते तोड़ते ताल्लुक को निभाते जाओ। हम्म, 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 हम्म। कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए, कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए। फकत मेरे दिल से उतर जाएगा, फकत मेरे दिल से उतर जाएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाएगा। कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए। मैं समझा था तुम हो तो क्या मांगू, मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो। मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू, मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो। ये दुनिया नहीं है मेरे पास तो क्या, मेरा ये भरम था मेरे पास तुम हो। मगर तुमसे सीखा मोहब्बत भी हो तो दगा कीजिएगा मुकर जाएगा। कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए। दे रे रे ना, दे रे ना, हम्म, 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 हम्म। तेरा हाथ कल तक मेरे हाथ में था, तेरा दिल धड़कता था दिल में हमारे। ये मखमूर आंखें जो बदली हुई है, कभी हमने इनके हैं सदके उतारे। कहीं अब मुलाकात हो जाए हमसे, बचा कर नजर को गुजर जाएगा। जीना है तेरे बिना, जीना है तेरे बिना, जीना है अब मुझको तेरे बिना। कदिया मिल सांवल यार वे, कदिया मिल सांवल यार वे, मेरे लोलो चीख पुकार दे, मेरे लोलो चीख पुकार दे, कदिया मिल सांवल यार वे। मेरी जिंदड़ी होई उदास वे, मेरा सावल आस न पास वे। मेरी जिंदड़ी होई उदास वे, मेरा सावल आस न पास वे। मेरे लोलो चीख पुकार दे, कदिया मिल सावल यार वे, ओ कदिया मिल सावल यार वे।